हेलो दोस्तों ये देखी जी एकदम पीजा से भी अच्छा बनके तयार हुआ है ओमलेट ये बहुत टेस्टी और स्वादिश बनता है इस परकार आप बनाएंगे तो इसको हाफ राइ बोलते हैं चोलो जी बनाना शुरू करते हैं ये मैंने लोहे का तवा लिया है उस पर दो ही डाल सकते हों आपकी मर्ची है और ना वी पसंदक्रते हैं तो मद डालना कोई जरूरी नहीं है उसके बाद क्या कै मैंने यह अरी मिर्च है इसको मैने काट लिया था अरक और इसको मैं इसपर डालेंगे यह नमक डालने के बाद इसमें हम डालेंगे लाल मिरчи पाौडर लाल मिर्ची पाउडर डालने के बाद इसमें हम और चीज़े एड़ करेंगे यह है थोड़ा सा गरम मसाला के साथ इसमें एड़ करेंगे थोड़ा सा जीरा यह देखिए इसका टेस्ट बहुत स्वाधिस्ट आता है वह यह देखो इसके बाद थोड़ी सी दाल चेनी यह खाने में बहुत अच्छी होती है लेकिन थोड़ी मातरा में डालेंगे और यह एक तरब से बिल्कुल सिक्के तयार हो गया है और इसको मंदिग ऐसे पकाएंगे तो यह बहुत टेस्टी और स्वाधिस्ट बन के तयार होएगा जलेगा भी नहीं और यह बन के रैड़ी करें यह देकिंगे कितना अच्छा बन गें तयार हो गया ब्रेक्वास्ट और बिना एडिट की हुई यह वीडियो है और कलर देखे कितना प्यारा आ गया है इसमें और खाने में तो टेस्टी है और यह देखो मैं आपको चार तरब से दिखा दीते गर्मा गरमा फ्राय बन